झुनझुनवाला के स्टॉक को डिस्कस कर लेते हैं indiabulls housing finance और मुझे क्या पसंद है नहीं पसंद है उसको बताऊंगा। उसके अलावा आ, क्या करना चाहिए, ऊपर के प्राइस में फंसे हुए हैं और बाकी नई एंट्री कहाँ पे ले सकते हैं, तो सारा कुछ डिस्कस होगा। उससे पहले चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो लास्ट तक देखो, सब कुछ पता चल जाएगा आपको। तो indiabulls housing finance, housing finance का भाई एक स्टॉक है। आप पर्सनली मुझसे पूछोगे मेरा क्या व्यू है, मुझे भाई इंडिया बुल्स पसंद नहीं है, खास मुझे भाई एच डी एफ सी पसंद है। और अब आप सोच रहे होगे जब आपको एच डी एफ सी पसंद है, इंडिया बुल्स पसंद नहीं, तो वीडियो क्यों बनाई? तो वो वीडियो मैं इसलिए बनाता हूँ क्योंकि अवेयरनेस मैं लाना चाहता हूँ स्टॉक मार्केट के जो भी रिटेल इन्वेस्टर हैं उनको बताने के लिए। और अब बात कर लेते हैं एच डी एफ सी पसंद क्यों है भाई, सेक्टर का लीडर है। ऑल दो हमने अभी इसको डिस्कस किया था एच डी एफ सी को तेईस सौ के आसपास, चौबीस सौ के आसपास, तेईस सौ से चौबीस सौ के आसपास, और काफ़ी बढ़िया डिसेंट अभी भाग गया है वो, रैली आ गई एच डी एफ सी में। और हमने भाई जब डिस्कस किया था तब भाई काफ़ी गिरा हुआ पड़ा था। और बाकी L I C housing finance उसके बाद उसको ट्राई कर सकते हो, रिजल्ट उसके भी अच्छे नहीं आए थे, उसको भी चार सौ के आसपास डिस्कस किया था, तो उसमें भी थोड़ी बहुत तेज़ी आई है। और इंडिया बुल्स में आज गिरावट आई है, ऑल दो ये झुनझुनवाला का फेवरेट स्टॉक है, इसमें स्टेक भी बढ़ाया है इन्होंने। और स्टॉक मुझे इसलिए पसंद नहीं है क्योंकि डाउन ट्रेंड में काफ़ी है। इसको अगर इसका वीकली चार्ट देखोगे, मंथली चार्ट लगाओगे तो डाउन ट्रेंड में स्टॉक अभी भी, ये स्टॉक भाई थोड़े दिनों पहले सत्रह अठारह की बात है, ये तीन सौ तीन सौ कह रहा हूँ, आठ सौ के आसपास चला करता था, सात सौ आठ सौ के आसपास। आज भाई ये ढाई सौ तीन सौ के आसपास चल रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा भाई ये डिस्काउंटेड है अगर देखोगे वैसे। लेकिन भाई डाउन ट्रेंड में स्टॉक होते हैं वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं होते हैं। फंडामेंटल देखोगे तो ठीक है, ओके ओके, मतलब इतना कोई खास भी नहीं है। मतलब ऐसे देखोगे अगर कंपेयर करोगे भाई लीडर से एच डी एफ सी से, तो उसकी तुलना में तो भाई ठीक नहीं, अच्छे नहीं लग रहे हैं मुझे, पर हाँ ठीक है, ओके ओके हैं। और आपको अगर भरोसा है, आपको ऐसा लगता है कि भाई ये ढाई सौ वाला आठ सौ दोबारा फिर जा सकता है, तो भाई आप इसमें कर सकते हैं। बाइंग प्राइस बता देता हूँ कहाँ के आसपास कहाँ खरीद सकते हैं। तो अगर इसका टू हंड्रेड डी एम में आता है दो सौ तीस रुपये के आसपास, इसके आसपास मिलता है दो सौ तीस पैंतीस के आसपास एक एंट्री ली जा सकती है। ऑल्दो ये भाई बाद में बहुत नीचे भी गया था, अभी एक सौ सत्तर के आसपास चला गया था, थोड़े दिनों पहले की बात है। दूसरा यहीं पर सपोर्ट आता है एक सौ सत्तर रुपये के आसपास। तो ये दो लेवल हैं जहां पर भाई आप लेने की कुछ सोच सकते हैं, यहाँ पर कुछ माल ले सकते हैं, पसंद है। नीचे और जाएगा तो और ले सकते हैं। ऊपर के प्राइस में फंस गए थे क्योंकि भाई काफ़ी सारे इसमें न्यूज आई थी, झुनझुनवाला जी ने स्टेक बढ़ाए, तो भाई लोगों ने हो सकता है उनको देख के, वो खबर देख के काफ़ी सारे लोगों ने माल खरीदा हो। तो वेट करो, वेट एंड वॉच, और टाइम आएगा तो भाई हो सकता है ये भी भाग जाए, भाग जाएगा तो प्रॉफिट बुक कर लेना। और लॉन्ग टर्म के लिए मुझे कोई ज़्यादा खास पसंद है नहीं इंडिया बुल्स। फोर्टी नाइन की है आर एस आई, यहाँ पर दोनों लाइन कोइंसाइड कर रही हैं तो कोई खास यहाँ से कुछ पता चलने वाला नहीं है। आर एस आई वीक हो रखी है, तो दोनों सिनेरियो मैंने बता दिए। ऊपर के प्राइस फंस गए तो होल्ड करो, नीचे के किस प्राइस पे लेना है, अगर नई एंट्री लेना चाह रहे हैं तो वो भी मैंने बता दिए, दो बाइंग लेवल। और आपको पसंद है तभी करना है, मेरी तो पसंद है नहीं, मैं लीडर के साथ चलना पसंद करता हूँ सेक्टर के, तो वो एच डी एफ सी है, वो मुझे ज़्यादा पसंद है। और आपको अगर पसंद है, आपका भरोसा है तब आप कर सकते हैं, नहीं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं और अपना एक व्यू बना सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद दोस्तों।